नमस्कार दोस्तों, हेल्थी लिंग और होमियोपेथि के इस नए भीडियो में फिर से आप लोगों का एक बार स्वागत है मैं डॉक्टर एस्पीदे, कॉंसल्टेंट, होमियोपेथिक फिजिशियान एंड टिनिकल नूट्रिशनिस्ट फ्रम शिलिगूरी ओएस बेंग और इंडिया आज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ primary infertility का homeopathic scope या homeopathic treatment क्या कर सकते हैं जिन लोगों का बच्चा नहीं हो रहा है primary मतलब एक भी बच्चा आया ही नहीं उन couple का जो newly married है उनका क्या कारण होता है क्यों ऐसे होता है और क्या क्या treatment options उन लोगों के पास है आज हम लोग बात करेंगे क्या-क्या treatment options एलोपथी के पास है क्या-क्या lifestyle management उन लोगों को करना चाहिए वो कर नहीं रहे हैं इसलिए उनका problem हो रहा है होमियोपथी में हम लोग उनको क्यों कितना treat कर सकते हैं और कैसे treat कर सकते हैं क्या results आता है इन सबी के बारे में तो ये वीडियो थोड़ा तो details में होगा और आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगेगा अगर आप खुद ऐसे suffering कर रहे हैं कि आपका newly married हुआ एक भी time आपका बच्चा नहीं आया primary infertility आप suffering कर रहे हैं ऐसे couple है male या female और अगर आपका ऐसा कोई nearest, dearest friend circle में है तो उनको भी ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा अच्छा लगने पर इस channel को like and subscribe करना मत भुलिएगा दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले है हम लोगों को समझना चाहिए कि primary infertility क्या होता है primary infertility मतलब newly married couple जो होते हैं उनका marriage का at least two years होना चाहिए और within this two years उनको six month का try करना चाहिए बेबी के लिए husband-wife का relation six month तक routinely होना चाहिए ऐसा नहीं है कि husband बाहर रहते हैं, दो महीने में एक बार आते हैं, महीने के पाच दीन आते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए, जिसको हम लोग safe period, danger period बोलते हैं safe period, danger period के उपर मैं और एक वीडियो बना दूँगा, उसको आप लोग समझ लिजिएगा तो जो fertility period होता है, मतलब हर महीने के इने short, हर महीने के last जिस दिन आपका period होआ उससे पहले 10 दिन, मतलब day one of bleeding से लेके, 10 दिन तक आपका pregnancy आने का कोई chance नहीं है next जो 10 days होता है, day one of bleeding से लेके, 10 दिन जोर के, उसके बाद का जो 10 दिन होता है उसमें at least 48 hours, हर दो दिन में एक बार husband-wife का relation होना चाहिए ये होने के बाद, जब आपका problem solve नहीं होता है तब हम लोग उसको बोलते हैं के primary infertility at least 6 महीने इस हिसाब से आपका relation होना चाहिए फिर जाके अगर बच्चा नहीं आता है, तो उसको हम लोग primary infertility बोलते हैं ये एक important point है, कभी-कभी married couple after marriage of 6 और 8 month भी हम लोगों के पास आते हैं ठीक नहीं, at least 2 years, उसके बाद, at least और अगर 2 years नहीं तो at least 6 month routine try आप लोगों को करना चाहिए उसके बाद ही, बहुत सारे ऐसे cases हैं जो primary infertility के treatment स्टार्ट कर दियां हम लोगों के पास जब आते हैं, routine try करने के बाद, without medicine लोग प्रेगनेंट बन जाते हैं ऐसे भी 10-20% patient होते हैं इसके बाद का जो हम लोगों का important part आता है cause identification female cause and male cause हम लोग तो जानते नहीं है कि fresh जो merit couple है, ये female part में problem है या male part में सबसे important है कि male का एक ही test सबसे ज़्यादा important है, वह है semen analysis and culture तो उसको अगर एक ही test को हम लोग करा लेते हैं, तो more or less male part का हम लोगों को surety हो जाता है कि इसमें कोई problem नहीं है तो male part में जो test होता है, उसको लेके बहुत जिजक रहता है मन में बहुत सारे पूरूश ऐसे महंते हैं, कि अगर मैं semen analysis करूँ, कुछ problem निकल जाए तो मेरा कुछ problem बड़ा निकल जाएगा, मेरा बदनाम हो जाएगा और semen analysis करने के बाद अगर किसी का, अकसर male जो partners है हम लोगों को बोलते हैं, मुझ में कोई problem नहीं है तो sexual power रहना, या male power रहना, या ठीक से relation को complete करना, ये इस से कोई ये साबित नहीं होता है कि उनके सेmen में जो sparms है उसमें problem नहीं होगा sparm में problem हो सकता है, esthenogospermia हो सकता है, oligospermia हो सकता है, teratogospermia, necrogospermia, बहुत सारे ऐसे varieties है sperm disorders के, उनके उपर भी मैं एक video अलग से बनाऊंगा तो ये हो सकता है, इसके लिए male test सबसे पहले important है before female अगर वो ठीक है, तो कोई problem नहीं है, उसके उपर मैं एक अलग video दूँगा sperm count, sperm disorder, sperm motility and everything about specimen analysis इसके बाद हम लोगों का जो important सबसे आता है, male ठीक है, तो female में हम लोग सबसे पहले जो test कराते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं female infertility profile उसमें हम लोग देखते हैं, ultrasonography of whole abdomen खास करके lower abdomen का जो reproductive part है, ovary, uterus and etc का हम लोग ultrasonography निकालते हैं, उसके बाद हम लोग hormonal study कराते हैं, हर महीने के जो menstruation होता है, उसके second से लेके six day के अंदर सुबा खाली पेट में blood देके कुछ test कराना जरूरी होता है, उसमें आता है follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, anti-mullerian hormone, prolactin and thyroid stimulating hormone, ये सब हम लोग करा के देखते हैं कि किस में क्या problem है, अक्सर देखा गया है, ये सब test, बहुत सारे doctors, अलोपती भी होते हैं, होमीपती भी होते हैं, किसी भी दिन करा लेते हैं, लेकिन इन सब testों का level जो है, optimum जो है, वो हर महीने के menstruation के female के menstruation के second से लेके six day के between ही होता है, यही प्रामान्य पुस्तकों में लिखा गया है gynecology का, और यही कराना चाहिए, protocol मानना चाहिए, वरना confusion create होता है, बहुत सारे important cases में मैं पहले ही बोल चागो, medicine लगता भी नहीं है, ऐसा देखा गया है, इसके बाद आते female जो causes है, सबसे important आजकाल जो बहुत सारे causes आप लोगो को internet में मिल जाएगा, google करने से बहुत सारे causes, typical typical terms, बहुत सारे causes मिल सकते हैं, लेकिन इंडिया में जो हम लोग practice करते हैं, सबसे important, सबसे basic जो causes आते हैं, उसी को मैंने सजाया है, सबसे number one cause आता है polycystic ovarian syndrome, 40% of Indian primary infertility are caused by polycystic ovarian syndrome, इसके बाद आता है, इसके उपर polycystic ovarian syndrome के उपर मेरे चैनल पे एक वीडियो अल्रेडी है, और एक वीडियो मैं बनाने का कोशिश करूँगा, देख लीजेगा कैसे हुमिपती में polycystic ovarian syndrome ठीक होता है, इसके बाद आता है ovarian reserve and ovarian failure syndrome, ये सायद आप लोगोंने news होना है, देखिए polycystic ovarian syndrome हो चाहे ना हो, ऐसे बहुत सारे cases होते हैं, जिनमें सब कुछ नर्माल होते हुए भी ovarian syndrome ठीक नहीं होता है, उसको भी हम लोग बोलता है ovarian reserve, और low AMH, सब कुछ ठीक है, polycystic ovarian syndrome भी नहीं है, लेकिन ठीक से pregnancy नहीं आ रहा है, उसको भी low anti-mullerian hormone, इसके उपर मेरे चैनल पर अल्रेडी एक वीडियो है, बहुती फेमास वीडियो है, anti-mullerian hormone के उपर, जरूर देखिए का अगर आप साफारिंग कर रहे हैं, या आपका कोई nearest DRS साफारिंग कर रहा है, तो anti-mullerian hormone अगर low रहे, तब भी ovarian reserve या evolution failure create होता है, ये एक important part है, इसको हम लोग ignore करते हैं, खास करके allopathy doctors लोग तो जरूर ignore करते हैं, क्यूंकि सब कुछ ठीक रहते हुए भी, या polycystic ओबारी रहते हुए, नहीं रहते हुए भी, evolution अगर ठीक से नहीं हो, timely नहीं हो, 5-6 दिन आगे पीछे हो जाए या नहीं ही हो, तो हम problem हम लोग का create होता है, जुसमें pregnancy नहीं आता है, इसको कैसे ठीक किया जाए, पकरा कैसे जाए, इसके लिए और एक study होता है, ओभर यान follicular study हम लोग उसको बोलता है, जिसमें क्या होता है, किसी भी female के menstruation के second day से लेके, 5 दिन successively ultrasonography होता है, और day 2 में ultrasonography जो करता है, खास क करके female अगर radiologist मिल जाए, किसी ultrasonography center में तो बहुत ही अच्छा है, या male भी कर सकता है, ये पार भैजाइनाल होता है, भैजाइनाल में एक probe डाल के देखा जाता है, और उपर से भी देखा जाता है, कि second day आपका ovarian, sorry, maturation कितना है, उसी साब से आपको 2 दिन या 3 दिन के बा तक note down किया जाता है, कि ये rapture हो गया, बहुत ही easy, non painful और non side effect वाला एक test होता है, अगर कोई ऐसा patient है, जो जानना चाता है, कि मेरा ovulation ठीक से होना चाहिए कि नहीं चाहिए, तो उसको यही test कराना है, इसको बोलते हैं हम लोग, ovarian follicular study, ये एक ultrasonography होता है, abdomen के उपर से भी हो होता है, इसलिए अगर कुसी center में आपको female gynecologist मिल जाये तो अच्छा है, कोई भी doctor इसको advice कर सकते हैं, और ये आप कराके, ये आपको मालूम चल जाएगा, कि मेरा ovulation ठीक से हो रहा है कि नहीं, लेकिन इसमें भी एक किन्तु रह जाता है, कि ovulation तो हो रहा है, ओभाम का health ठ देख सकते हैं, कि उनका sperm का health कैसा है, ऐसे ही, ओभाम अगर आप निकाल भी दे, हम लोग ovarian follicular study में देख भी ले, कि हाँ, राप्चर हो रहा है, graphian follicular और ओभाम निकल रहा है, तो ओभाम का health check-up करने का, ओभाम का genetic study, morphological study करने का, still now आज तक उतना ज्यादा advance कोई test नहीं ह एक problem है, लेकिन evolution हो रहा है, यह हम लोग चान सकते, ovarian reserve को हम लोग exclude कर सकते, इसके बाद आता है बहुत सारे hormonal problem, अगर आपका prolactin high है, अगर आपका TSH हाही है, आपका hypothyroid है, आपका FSH-LH में problem है, polycystic ovarian syndrome है, pre, sorry, early menopause के तरब आप जा रहे है, low estrogen level है, इसमें भी primary infertility आता है, pregnancy ठीक से नहीं आता है, इसके बाद का और एक cause है, uterine fibroid, multiple uterine fibroid, बहुत कम उमर से बहुत सारे लगियों का आते, उनमें भी primary infertility, खस करके secondary infertility, जिसमें एक बार pregnancy आ गया और miscarriage हो गया, ऐसे cases भी हम लो आता है, uterine adhesion से एक बीमारी होता है, इसको भी हम लोग देखते हैं, और uterine adhesion और scarring, ये सब जो बीमारी है, इसके साथ और एक important बीमारी है, severe endometriosis, including adenomyosis, endometriosis के बहुत सारे patients हम लोग के पास आते है, और endometriosis को homeopathie बहुत अच्छा treat कर सकता है, अभी हम लोग आएंगे कि homeopathie में हम लोग होगा क्या scope है और क्या नहीं scope है, तो जितने भी बीमारी हो के बारे में male and female में हम लोगों ने बताया, इसका basic जो treatment plan होता है, मैं जो करता हूँ, starting में हम लोग सब patients को test करके confirm कर लेते हैं, cause के कौन से cause में उनका problem हो रहा है, या कोई-कोई patients था ऐसे couple आते ह तब हम लोग खास करके female को ही ज़्यादा treatment देते हैं, कभी-कभी male को भी देते हैं, treatment plan में हम लोग का constitutional homeopathie medicine होता है, ऐसा नहीं है कि हम लोग आपको एक, दो, तीन, चार specific homeopathie medicine यहाँ पर बोल दे तो infertility का problem घर में ही ठीक हो जाएगा, इसके लिए अच्छा कोई institutionally qualified homeopathie doctor के पास आपको जाना परेगा, खास करके उसका degree, DMS हो, DHMS हो, BHMS या IMD हो, उनके पास जो ऐसे cases, deals करते हैं, वही आपको ठीक कर सकेंगे, how to find a good homeopathie doctor, इसके उपर मेरे चैनल पे एक video अल्रेडी दिया हुआ है, वो जरूर देखिए, एक playlist है, homeopathie doctor, what you should know, मेरे चैनल के content में जाक आप चेक करते हैं कि, homeopathie doctor को कैसे हम लोग जाच करें कि, कौन अच्छा है नहीं, अच्छा है, क्या homework करें, जानते नहीं है, homeopathie के बारे में बहुत सारे लोग हैं ऐसे, तो वो playlist आप देखिए, उसमें बहुत सारे videos है, उसमें खास करके एक video है, homeopathie doctor, what you should know, वो जरूर दे access rate रहता है, कभी-कभी 90% भी हो जाता है, इसमें एक important part है, कि purely surgical cases कुछ होते हैं, कुछ endometriosis, endometries होता है, purely surgical cases, एक कारण, एक disease के बारे में, मैं आप लोग को बोलना भूल गया, वो होता है, tubal block है, जिस सब के उपर, अलग-अलग से हम लोग video बनाएंगे, और इसका क्या, क कैसे ठीक होता है, तो इसके बारे में भी discuss करेंगे, बरना ये वीडियो में करेंगे, तो ये वीडियो बहुत ही लेंदी हो जाएगा, tubal blockage, right या left fallopian tube, अगर दोनो block है, तो आपका उभाम नहीं आएगा, pregnancy नहीं आएगा, और अगर एक है, ब्लोक एक खुला है, तो pregnancy आने क चांसे जाधा हो जाता है, तो ये जितने भी कारण हम लोगोंने बाताया, female part का या male part का, इस सबको constitutional होमीपेथी medicine treatment देखे हम लोग ठीक कर सकते हैं, और इसको ठीक करने के लिए आपको specific medicine से जाधा, constitutional medicine के पास ही, ऐसे doctor जैसे मैंने पहले बाताया, वैसे search करके ही जाना है, जिनका success rate अच्छा है, और खास करके infertility cases में, hormonal cases में मैं diet देता हूँ, इसके उपर भी, एक infertility diet के उपर भी मैं अलग वीडियो देने वाला हूँ, अभी chain of infertility events के उपर मैं वीडियो दूँगा, तो मेरे साथ जरूर बने रहिएगा, दो medicine मैं आप लोगो, देखिए, ज छे महिने से एक साल अच्छा होमिपर्थी treatment लेने से आपका problem ठीक हो जाएगा, चाहे आपका tubal blockage हो, चाहे आपका policies ठीक हो भारी हो, चाहे आपका evolution reserve हो, चाहे endometriasis हो, चाहे कुछ भी हो, problem अगर वो purely surgical, exclusively surgical नहीं हो, medicinally management, manageable हो, तो आपको 6 महिने से एक साल treatment लेने से आपको result आपका successful healthy baby delivery हो जाएगा, problem कहा होता है, patients confused हो जाते है, उसको उनमें लज्जा आ जाता है, वो किसी को बोलते नहीं है, कभी husband, wife को दोस्ट देते हैं, कभी wife husband को दोस्ट देते हैं, ये सब जो problems होते हैं, ये problems को खुद को मीटा के doctor के पास time ली जाना, test बगरा सब करा लेना, male and female दोनों अपना मन का बात बोलना, doctor से, कि मुझको ये problem हो रहा है, कि ये problem हो रहा है, उसके हिसाब से test कराना, और ये test करानी के बाद हम लोग share होंगे, और cost को अगर हम लोग पकल लेते हैं, तो उनका treatment देने पर, constitutional homeopathy treatment, 6 महने से एक साल लेने के बाद, आपका problem जरूर सल् नहीं है, कि ये खालो, ओ, खालो, हमी, ये दवाई, फलाना दवाई, फलाना दवाई, इसे YouTube में आप लोग देखेंगे, ऐसे YouTube में आपको बहुत सारे remedies मिल जाएंगे, लेकिन उससे आपका problem solved तो हो गाई नहीं, और allopathy का treatment protocol है, जितना सारा hormonal medicines, बहुत सारे hormonal medicine injections बगेरा भी बहुत सारे कैसे स्टीक नहीं होते, तब उनलोग IVF, in vitro fertilization ये test tube baby में जाते हैं, जिनका success rate 10-20% ही होता है, दोस्तों, आपको कोई center 30%, 40%, 60% बोल सकता है, लेकिन overall 10-20% ही होता है, यही सच बात है, तो infertility के अगर आप patient है, आपका नियारेस, डियास कुछ भी वीडियो क जरूर अंतग अच्छा से देखिए, तो ऐसा है कि दो medicine के बारे में मैं अभी आप लोग को बताऊंगा, अगर आप infertility patient है तो ले सकते हैं, female में सबसे important medicine है होमियोपथी में, अशोका मादार, हर infertility patient को मैं देता हूँ, यह uterus, uterine जो cavities बगरा है, उसको साप रखता है, और ovulation को stimulate करता है, और male में है अशोगंधा मादार, यह दो medicine male में अशोगंधा मादार, female में अशोका मादार, यह दो medicine male और female ले सकते हैं, दस बून करके दिन में तीन बार, दो चमच गरम गुन गुने पानी में खाने के बाद, male अशोगंधा, female अशोका मादार, यह लेते रही है इसके साथ अच्छा होमिपदी डॉक्टर दिखाई है मेरे साथ भी कॉंटक्ट कर सकते मेरा 8617032935 वाला जो नंबर है उसमें कॉल मत किजिएगा दोस्तों अनलाइन